इस्राइल के हमले से थर्राया लेबनान इससाई ठीकाने पर इस्राइल ने बंबरसाए इस बुल्ला के ठीकाने नितनियाहू का एलाने जंग रोकिट से हमला, बंबारी से मौत का माता इस्राइल ने लिबनान से चुनजुनकर बदला लेने की ठान ली है लिबनान के साई ठीकाने पर इस्राइल ने हमला कर दिया है इस हमले में 21 लोगों की मौत की खबर है नितनियाहू ने जंग का एलान करते हुए कहा है कि इस बुल्ला के सभी ठीकानों को तबाह कर देंगे लिबनान के स्वास्त मंत्राले के मताबिक सुमवार को उत्री लिबनान में इस्राइल के हवाई हमले में कम से कम 20 लोगों की मौत हो गई और आठ लोग घायल हैं इस्राइल का यह हमला त्रिपॉली में एक इस्राइए इलाके एतोव मो हुआ आम तोर पर इस्राइल इस्राइए इलाके में हमला नहीं करता लेकिन ताजा हमले से लिबनान में हल कम मचा हुआ है एक इंटरनेशनल रिपोर्ट के मुतावे के तूव में एक अपार्टमेंट में दक्षिन लिबनान से पलाइन कराएं लोगों ने अपना ठिकाना बना रखा था इसी ठिकाने पर इसराइल ने बंबारी कर दी रोकेट दाग दिये, खौफ में लोग सहम गए लाशें बिखर गई और चारों ओर्थ हुए का गुबार दिखाई दिया डिपोली लिबनान के सुरुक्षित इलाके में गिना जाता रहा है दावा ये भी है कि इसराइल ने पिछले हफते पहली बार यहां एक चड़ार्थी कैम पर बंबारी की थी इसराइली सेना ने इस हमले में आधिकारिक रूप से कोई बयान जारी नहीं किया है लेकिन हमले से कुछी घंटे पहले इसराइल के पिएम बेंजामिन में तनियाहू ने कहा था कि बेरूस समेत धार उस इलाके पर हमला किया जाएगा जहां हिजबुल्ला के ठिकाने हैं जाहिरा इसराइल ने हिजबुल्ला के ठिकानों पर हमले का पूरा प्लान बनाया है उधर इसराइल ने गाजा में भी हमला जारी रखा है इस हमले में 29 लोगों की मौत की खबर आ रहे है सुचनाओं के मतावे के इसराइली सेना ने मंगलबार सुबह दक्षणी गाजा में सलाह अलदीन मस्जित पर बंबारे की थी इसमें 29 लोगं की मौत हो गई इसराइली सेना ने कहा था कि उसने नागरिकों के बीच छुपे आतंकवादियों को निशाना बनाया लेकिन इस बात का कोई प्रूप नहीं दिया इसराइल ने कई बार भीड़ वाले शणारती शिवरों और तंगूव में बनाय गए शिवरों पर हमला किया इसराइल की ओर से ये भी आरोफ लगाया किया कि हमास के लड़ाके हमलों के लिए इन शिवनों का इस्तेमाल करते हैं इन हमलों से कुछ गंटे पहले गाजा पटी में एक अस्पताल पर जिर्प भी बंबारे की गई इसराइली हमले में कम से कम चार लोगों की मौत हो गई फिलिस्तीनी डॉक्टर्स के मुताबिक हमले के चलते ही उस्ते विस्तापित लोगों के लिए बनाए गए कैम्प में आग लगने से कई लोग गंभी रूप से जुलस गए उधर तमाम तरह की अठकलों के बीच आई आर जीसी विचीफ दो हफ़ते बाद दिखाई दिये इनके मारे जाने की सुचनाएं सोचल मीडिया में सुर्कियों में है इरान के इस्लामिक लिवरिशनरी गार्ड कॉप्स आई आर जीसी के ब्रिगेडिया जनल इस्मायन कानी दो आफते से अंडर ग्राउंड थे अचानक वो सामने आए हैं जयनकारी के मताबिक उनके इस्राइली हमले में मारे जाने की आशंका जताई जा रही थी लेकिन जनल इस्मायन कानी सही सिलामत नजर आ रहे हैं इस्मायन कानी मंगलवार सुभए इरानी टेलिविजन चैनलों पर नजर आए तेरान एरपोर्ट पर वो अबास निर्फलोकेशन के शफ़ को रिसीव करने पहुंचे थे सितंबर महिने में बेरूत पर इस्राइली डोन हमले में इस्मुला निता हसन असुरुला के साथ निर्फलोशन की मौत हो गई थी निर्फलोशन बेरूत में असुरुला का इरानी लीडर ठामेनेई का मैसेज देरे पहुंचे थे ताजा हमले से अमेरिका ने भी आखे थरे री वाइट हाउस ने पहले की दमकी भी याद दिलाई अमेरिकी नागरिक पर हमला हुआ तो भुकते का इरान ताजा हमले के बाद अमेरिका का पारा भी साथवे आसमान पर है अमेरिका ने इरान को गंभीर परड़ाम भुगतने की चेताबनी दी है वाइट हाउस ने इरान से कहा है कि अमेरिका कई साल से पूर राजपती डोलर्ड टरम्प के खिलाफ उनकी धंकियों पर बारीकी से नज़ा रख रहा है यदि इरान किसी भी अमेरिकी नागरीकी पर हमला करता है तो उसे इसके गंभीर परड़ाम भुगतने होंगे इस बुल्ला ने रहिवारात रहजाइल के आइफा इलाके में गोलानी मिलिटरी बेस पर हमला किया था इसराइल डिफेंस फोर्स आइडिएफ के मताबिक इस हमले में चार सेनिकों की मौत हो गई और कम से कम 58 सेनिक गायल हुए है गायल सेनिकों में साथ गंभी रूप से गायल है यह हमला राजधानी तेलवीब से 40 मिल दूर बिनियामिना काउन में हुआ इसराइली मिलिटरी के प्रवक्ता के मताबिक कोई भी ड्रोन बिना किसी वार्निंग के इसराइली हवाई सीमा के अंदर कैसे आ सकता है इसकी जाच हो रही है हमलावर संगठन ने इस हमले की जिम्मेदारी लेते हुए कहा कि आईडियाप की ट्रेनिंग बेस पार ड्रोन्स की बरसात कर दी गई उन्होंने उन जगों पर विस्पोर्ट किया जहां पर इसराइली सेनिक मौजूद थे वे लेबनान पर हमले की त्यारी के लिए योजना बना रहे थे इसराइल और लेबनान के बीच जंग जा रही है कहीं डोन हमले की बरसात हो रही है तो कहीं आस्मान से बम बरस रहे हैं वेराइल इसराइल के ताजा हमले में लेबनान का भारी नुकसान हुआ है कई लोगों के मारे जाने की खबरे हैं सवाल ये है कि ये जंग कब तक जारी रहेगी विरो रिपोर्ट न्यूज एटी